हलो दोस्तो आज ही इस वीडियो बे मैं आपको बताने बाला हूँ कि आप अपनी बाइक की टाइमिंग चेन को कैसे चेंज कर सकते हैं दोस्तो ये टाइमिंग चेन होती ही जो कि हमारी बाइक की एंजन में लगी हुई रहती है और ये इसी बाइक की टाइमिंग चेन है आपकी बाइक में यहां से यहां तक टाइमिंग गूमती है अगर यह डिली होकर चलती है तो आजू-आजू का चेंबर घिस जाता है जिससे दोस्तों गिसा हुआ जो मेटल का पार्टिकल जो डस्ट रहता है वो आपके इंजन ओल में सर्कुलेट होता है और बाइक की इंजन आपकी upward के इंजनर साउंग फेडिवो और किसा तरह का दोस्तों साउंड ााता है वह भी मैं आपको सुना देता हूं मैं को इस बाइक में लगने वाली यह दोस्तों बजब पने की का जाएमिंग और उसका पार्ट देख सकते हैं Julk166 e 7 तो यह दोस्तो पज़स्ट टूटॉंटी की टाइम अब मैं आपको इसका साउंड सना देता हूं कि तो दोस्तो इस तरह का टाइमिंग चैन का साउंड रहता है दोस्तो सबसे पहले टाइम बदलने के लिए हम गाड़ी के engine oil निकालेंगे क्योंकि clutch वाला पैनल हमें खोलना पड़ता है engine oil निकालने के लिए दूस्तों left side में नीची के तरफ bolt लगा हुआ रहता है pulsar बाइक में दूस्तों 16 नंबर का पाना लगेगा पाने से आप इसके drain bolt को खोल के इसकी गाड़ी का जो oil है दूस्तों वो सालर निकाल ले और दूस्तों में जो आपको इस वीडियो के तरीका बताने वाला हूँ वो पलसर 125 निव मॉडल पलसर 150 180 पलसर 200 पलसर 220 इन सारी बाइकों के इंजन दूस्तों जो है वो सेम डिजाइन का रहता है तो इसी वीडियो को देखकर आप उस बाइक की टाइमिंग चेंड को बदल सकते हैं और अगर आपको डिसकबर प्लेटिरा इस सीटी हंडड वाली वाइक के इंजन की आपके टाइमिंग चेंज की वीडियो आपको देखना है तो चैनल पर आपको वीडियो दूस्तों और रेडी मिल जाएगी आप बोद वीडियो जाके चैनल पर देख सकते हैं और निकालने के बाद हमें ड्रेन बोल्ट फिर से लगा देना है अब हमें इसके क्लच चमबर को खोलना है क्लच चमबर खोलने के लिए दूस्तों ये सारे नट हम निकालेंगे उसके पहले हम क्लच केविल को डिसकनेक कर लेंगे यहां से दूस्तों यह देख सकते हैं इसम तरह की और भी मेकेनिकल रिपेरिंग वीडियो लाता रहता हूं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी में कुछ भी आपका कॉशन रह जाता है तो आप उसको कमेंट वाक्षिन पूछ सकते हैं मैं आपका रिप्लाइ जरूर दूँगा और अभी आप देख लें सारे बोल्ट हम खोल देंगे ये देखिए दोस्तों सारे बोल्ट निकल आएंगे अब हमें इसके कलच कवर को निकालना है इस तरह से खीच के हम निकाल लेंगे तो ओयल दोस्तों सारा आप निकाल इस बात का ध्यान रखें और ये टाइमिंग चैन हम इस विकारी कंदर डा देंगे यह special tools रहते हैं दोस्तों और सारी tools की दूस्तों link खरीदने के लिए आपको description में मिल जाएगी बहां से जाके आप सारे special tools खरीच सकते हैं तो अभी हमने centrifugal filter का जो तीन screw लगी रहते थे वह हमने खोल लिये हैं अब filter निकालेंगे आप filter में से दोस्तों कुछ oil भी निकलता है साधी में बहुत सारी metal की particles रहते हैं क्योंकि फिल्टर कहलाता है तो इसी particle को यह catch करता है तो अगर आप filters आप करना चाहते हैं तो भी एक बार में कर लेंगे तो बहतर रहेगा अब दोस्तों इसके अंदर एक special design bolt लगा हुआ रहता है उसको मिस जाएगा यह दोस्तों सीधा खुलता है और सीधा कसता है लेकिन क्लास इसका अपोजेट चलता है क्लाच खोलने के लिए हम इसको उल्टा घुवाना पड़ेगा तो अभी दोस्तों में centrifugal filter को निकाल लिया है अब हम इसके clutch assembly जो के clutch plate और clutch hub है उसको निकालेंगे दोस्तों इस बाइक में timing chain को change करने के लिए बहुत सारे पार्ट खोलने पड़ते हैं बहुत सारे दोस्तों जो है इसमें nut world वगएर हमें खोलने पड़ते हैं engine के अंदर खुछना पड़ता है क्योंकि दोस्तों इस बाइक की design जो है वो काफी compact है और काफी heavy bike है दोस्तों इसके लिए इसमें सारे पार्ट जो है वो पास पास में कसे रहते हैं उसमें कुछी भी इसमें बदलना पड़ता है तो काफी कुछ खोला कसी हमें इसमें करना पड़ता है तो इसको खोलने के लिए हम इसको top gear में डाल देंगे और clutch का जो main screw है यह bolt है जो दोस्तों इसको खोल लेंगे जलती हुई गाड़ी में clutch ढीला हो जाएगा ऐसी प्रॉब्लम आने लगती है तो अभी हमने दूस्तों clutch center को निकाल लिया है अब हम clutch हपको निकालेंगे उसके पहले दूस्तों में इसका scissor gear निकालना पड़ेगा scissor gear उपल लगा रहता है उसके लिए हमने यह तीन खोल लेंगे उसके उपर दूस्तों जो scissor gear का cover लगा हुआ है इसको निकालेंगे यह छोटा सा scissor gear cover यहां का आप द्यार रखे एक बासर और bearing लगा हुआ रहता है अंदर का अब दूस्तों यह special tool है आप देख ले इसको scissor gear loader या फिर scissor gear puller बोलते हैं कई लोग इसको balancer tool भी बोलते हैं तो इसको इसमें फसा लेंगे अगर मैं इसको direct खीचके निकाल लेता तो मैं समझ नहीं पाता कि आखर company ने इसमें कितनी loading करके दी हुई है तो as it is position में हम निकालेंगे अगर हम setting change करेंगे तो गाड़ी में से हो सकता है sound जो है वो दोस्तों और बढ़ जा या फिर clear ना हो इस बात का आप ध्यान रखें अब हमें इसमें से यह gear निकालना है यह gear इसी तरह simply लगा हुआ रहता है इसमें काटर लगी रहती है उसका भी आप ध्यान रखें अब दोस्तों जो timing chain है वो यहां से आपको निज़र आने लगेगी तो timing chain यहां से दोस्तों लेकिन timing chain यहां से उपर तक जाती है तो हम उपर का भी दोस्तों पार्ट जो अब खुलना पड़ेगा अब ही आप देख रहे हैं मैं एक guide खुर रहा हूं timing chain गाइड बोलते हैं जिसको जो की timing chain को पर pressure बना के रखती है क्योंकि दोस्तों timing chain चलती हुई daily हो जाती है तो बारे पार्ट को चेंज करते हैं जिससे बाई की परफॉर्मेंट जो है पहले जैसी रहे यह दोस्तों आटो टेंसर लगा हुआ है timing chain टेंसर गोलते हैं इसमें 10 नंबर के बोल्ट को हम खोलेंगे उसके अंदर स्कूरू डाइबर डालेंगे दोस्तों यह छोटा वाला उसक यहां पर दोस्तों हम शीट निकालेंगे गाड़ी की सीट निकालने कि बाद गाड़ी का फ्यूल टेंक के क्net करेंगे क्वियों को निकाल थैंकेक अब दोस्तों में इसके head को खुल ला है head आप देख सकते हैं यह गाड़ी का head है और यहाँ पर दोस्तों काफी सारे support इसमें लगे हुए है आप देख सकते हैं आठ नंबर के 12 नंबर के 15 नंबर के सारे net लगे हुए हैं इसके अंदर तो एक करके आपको मैं बताता जाता हूं कौन कौन से टूल से लग रहे हैं यहाँ पर दोस्तों आप यह देख रहा है यह बारा नंबर का है यहाँ पर तीन लगे रहते हैं बारा नंबर के दो चेचिस में और एक लागा रहता है इंजन के head पर बारा नंबर का टूल इसमें लगेगा तो दोस्तों यह आप दिख सकते हैं इसको मैं disconnect कर लिया है उसके बाद आठ नंबर की लगेंगे यह कुछ बड़े इस टूट रहते हैं और कुछ छोटी रहते हैं तो आठ नंबर के इसमें लगेंगे आठ नंबर से सारे खुल और बीच में चाल लगी रहते हैं बड़े वाले जो कि चवदय नंबर के पाने से खुलेंगे तो सबसे पहले हम दोस्तों आठ नंबर वाले निकाल लेगे अब दोस्तों यह चवदय नंबर का पाना लग रहा है इसकी हेड के मेन इस्टूट में जो कि बड़े श्टूट रहते हैं जो कि हेड से लेके सीध्य आपके गेर बॉक्स तक जाते हैं तो इस तरह से ओपन कर लेंगे कई श्टूट दोस्तों जो निकलते समय फज जाते हैं तो उनको हमें डबल बोल्ट लगा के दूस्तों लॉक करके खोलना पड़ता है यह देखे सारे श्टूट निकल आये हैं इस तो निकलने के बाद दूस्तों हम इसके हेड को स्कूट अराम से निकाल लेंगे कि इसमें सॉल्यूशन पैकेंग इस तरह से कुछ लगा हूँ हो सकता है तो यह हैड हमारा खुल गया है एड को खुल के तिर्चा करके निकालेंगे इसमें थोड़ी सी प्रॉब को लॉक करके तो हमारी टाइमिंग चैन दूस्तों ऐसा नहीं है कि उसमें कोई प्रॉलम जाएगी यहां से आप इसकी केमसाफ्ट को निकाल सकते हैं तो यह देखिए दूस्तों इसमें आप हातों से कडियों को खिसकाते जाएंगे तो आपकी केमसाफ्ट जो है फ्री हो ज निकलाएगी और भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए दूस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की मेकैनिकल रिपेरिंग वीडियो लाता रहता हूं तो जो भी नॉर्मल प्रॉब्लम में वह आप अपनी भाई की खुद से र चैनल पार्ट है जिसकी कीमत 228 रुपए है पार्ट नमबर डी के दस्त दस्त चौसाट है टामिंग चैन निकाल लेंगे यह टामिंग चैन में दूस्तों ओइल लगा हुआ रहता है पहले से और इसमें उल्टा सीधा जैसा कुछ नहीं रहता है आप कैसी भी घुमा कि इसम इसे टामिंग चैन नीचे चली जाए तो अभी दोस्तों टामिंग चैन जो वह नीचे पहुच गई है उपर हम कुछ फसा देंगे इसमें इस तरह से इससे बुट टामिंग चैन बहुत जो है ब्लॉक के अंदर समटर ना जाए एक खटी ना हो जाए अब हम क्या करेंगे द दोस्तों बूल लगा देंगे इसमें काटर लगी रहती है मतलब चोटा सा एक लोगी का टोड़ा रहता है काटर बोलते हैं तो इसमें यह गेर लॉक हो जाता है जब आप अपनी भाइक को खोलेंगे तो आपको नजर आ जाएगा मैं क्या बूर रहा हूं तो आपको और भी अच्छे से समझ आएगा तो आप अपनी भाइक की रेपेरिंग कर पाएंगे काटर डाल की लॉक कर देंगे दोस्तों जिससे हमारी टाइमिंग चैन नीचे से फिक्स हो जाया है अब हमें इस टाइमिंग चैन को उपर से फिक्स करना है उपर से फिक्स करने के लिए हम इसक खोला हुआ है दोस्तों उसका रीजन यह है कि उसका टाइमिंग चैन्स से कुछ लेना देना नहीं है बोतु मैंने बाइक को खोला हुआ है तो साथ ही मसको भी साप करके लगा दूँगा इसलिए है तो आप उस पे न आ जाएं कि ये भी आपने क्यों को लाए तो उसकी कोई जरूरत नहीं है इसमें अब दूस्तों ये वाला हम यहाँ पर एक ओरिंग लगी रहती है ओरिंग को आप देख लें और इस बाली इसको लगा देंगे दूस्तों यहाँ पर इस पार प्लक लगता है और इसके नीचे छोटा सा एलन की बाला स्कूरू लगा रहता है दूस्तों उसको भी टाइट कर देंगे पुरानी टामीन चेल निकालने के लिए इस इसको निकालना पड़ता है दूस्तों जो कि मैंने पहले कर लिए था वो सूट नहीं हो पाया था तो अभी मैंने आपको बता दिया अब पहले प्लक खोलेंगे स्क्रू निकालेंगे और इसकी जो जो सिलेंडर डाला हुआ वो निकाल लेंगे लगाने के लिए पहले सिलेंडर इस्कृ और फिर इस पर प्लक को टाइड कर देंगे तो यह देखे दोस्तो इस पार प्लक लगा दिए बापिस अच्छी तरह से पार प्लक टॉईड कर देंगे अब दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस पार प्लक लग गया है नीजी के तरफ टाइमिंग चेन भी फिक्स हो गई है और यहाँ पर आप में सेटिंग आपको बता देता हूँ यह वाला आपको मार्क दिख रहा होगा यह वाला मार्क जो है दोस्तो वो हमारा उपर की तरफ इना चाहिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर एक निसान दिखेगा आपके लिए आप देख सकते हैं फ्लेज जला लिया है यह वाला निसान यहाँ पर आना चाहिए जब हमें टाइमिंग चैन को लगाना है यह इसकी सेटिंग रहती है अगर हम इसको कैसा भी लगा देंगे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी या फिर गाड़ी मिसिंग करने लगेगी कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है तो सेटिंग के साब से लगाएंगे मारकेंग इसलिए दी हुई रहती है तो crank को घुमाने के लिए आप magnet से घुमा सकते हैं चकी को घुमा कर gear पर गाड़ी को घुमा सकते हैं नहीं तो इस तरह से कुछ भी tools लगा के इसमें जो मेने यापर आप देखेंगे तो clutch वाला tool लगा दिया है इससे भी घुमा के हम उसकी setting को ला सकते हैं सबसे पहले हमें नीचे के arrow को उपर के marking के तरफ रखना है फिर हमें timing chain लगाना है अभी दोस्तों मैं नीचे की setting को जमा लिया है अब हम इसमें timing chain लगाएंगे timing chain को camshaft में चड़ाने के लिए सबसे पहले हमें इसका जो इसमें pocket रहता है दोस्तों timing chain के pocket जिसमें दाती बने रहते हैं उसकी setting को समझना होगा ये timing chain इस तरह से लगेगी दोस्तों और अभी मैंने camshaft रख दिये अब इसकी स्पोकेट को एक बार देख लेते हैं वो मैं आपको setting समझा देता हूँ यहाँ पर दोस्तों आप इसका ये स्पोकेट देख सकते हैं इसमें ये दोनों निसान दोस्तों जो बने हुए है वो इसके आजू बाजू आएंगे बिलकुल और इसमें जो T बना हुआ है दोस्तों ये T, T का मतलब रहता है top ये सबसे उपर आता है तो इस तरह से आपको इसमें लगाना है side से इसमें अंदर डाल देंगे इसमें दुस्तों आलन की लगे उई रहती है जिसको खुलने के लिए 6 नंबर की आलन की चाहिए परती है 6 नंबर की आलन की से आप इसको open कर सकते है मैंने इसको खोल के पूरा साप किया हुआ था पैट्रोल से या फिर आप डीजल से इसको क्लीन कर सकते हैं केम साप्ट को क्लीन ना करें दोस्तों क्योंकि केम साप्ट में बेरिंग रहते हैं तो बेरिंग में आबाज आने लगती है तो उस पार्ट को clean करें जो कि आपको problem create ना करे तो इस तरह से कडियों को खिसकाते जाएंगे आपस में जिससे हम अपने setting के according जो है दोस्तो वो camshaft और इसके जो इस pocket को match कर सके camshaft में भी दोस्तो अलग-अलग design रहती है क्योंकि उसमें भी inlet valve और outlet valve को खोलने के लिए rotor बने रहते हैं तो उसे जाप से सारों को setting दिया हूँ रहता है तो आप इसको कैसा भी ना लगाएं जो इसमें setting दिये बैसा लगाएं टॉप उपर आना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हैं T उपर आ रहा है और आजू-आजू की marking इसके जो surrounding उसके parallel पर है तो यह देखे दोस्तो हमने अभी इसको फसाद देंगे इस तरह से camshaft में गुमा कर यह देखी आ गई है दोस्तो अगर आप discover, platina या city 100 की repairing की video चाहते हो camshaft वाली timing chain वाली तो वो मेरी channel पर already है तो आप मेरी channel को subscribe कर लें साथी में description में link दिया हुगा उस video का तो बहाँ से जाके भी आप देख सकते हैं तो अभी इसमें दोस्तो हम बासा लगा देंगे और जो इसमें LN की दी हुई है उसको भी लगा देंगे यह देखिए जो भी दोस्तो इसमें main काम है जो की setting का है समझने का है बहुत सारा कुछ मैं आपको आराम से बता रहा हूँ अभी हमने इसकी timing chain को फसा दिया है उपर अब बासर के साथ LN की को tight कर देंगे 6 number की LN की लगेगी दोस्तो LN की को इस तरह से tight करके fix कर देंगे एकदम क्योंकि अब यहाँ पर खोलने का कुछ काम नहीं रहेगा अब हमें direct timing chain को tight करना पड़ेगा तो किसी भी तरह के lock लगा के हम इसमें इस तरह से उपर करेंगी तो यह tight हो जाएगी timing chain का जो main screw है अब यहाँ से दोस्तो timing chain नीचे से और उपर से एकदम fix हो गई है अब हमें इसमें जो है जो tensional रहता है दोस्तो उसको खोलना है अभी हमने lock किया था पहले अब हमें उसको खोलना है जिससे जो भी timing chain ढेली है वो tight हो जाए और अगर इसमें कोई भी कड़ी एक क्यूपर एक चड़ी होई है फिर कुछ भी problem है तो वो हमें अभी समझ आ जाए इसको खोल देंगे तो यह सारा कुछ एकदम से tight हो जाता है जो भी head अगरे हो जाता अब हम इसको उपर करके देखेंगे क्या यह उपर हो रही है तो दोस्तो यह उपर नहीं हो रही है साथी में नीचे से भी timing chain tight हो गई है अब हमें दोस्तो Caesar gear लगाना है Caesar gear लगाने के लिए यह balancer रहता है इसको आप कैसा भी घुमाएंगे तो यह अपनी position पह जाएगा इसमें भी एक marking दी होती है जो कि आप नीचे से देखेंगे तो आपको नजर आ जाएगा यह marking यहाँ कहीं आती है जब आप नीचे से देखेंगे तो वो आपको marking देख जाएगी तो उस तरह से आपको इसको marking set करना है फिर हमें Caesar gear को लगाना है Caesar gear दोस्तों जैसा company से आया हुआ था मेरी गाड़ी में बैसा का बैसा मैंने loader में ले लिया था उसको अगर मैं खोलता तो आपको बताता कि Caesar gear में कितनी load एंगे कितने उसके जो anti clock wise उसको खमाया हुआ था तो बो तो मैंने अभी azotis निकाल लिया है सबसे पहले दूस्तों Caesar gear लगाने के पहले उसके bearing में oil लगा लेंगे क्योंकि Caesar gear की shaft एकदम tight रहती है और इसमें ये बासर डला हुआ था छोटा वाला तो इस बासर को भी लगा देंगे अब हम Caesar gear को अपनी जगे पर लगाएंगे Caesar gear को लगा देंगे समय आप बैलेंसर का द्यान लखेंगी बैलेंसर अपनी मार्किंग पर आए अगर ये बैलेंसर आप जैसा चाय बैसा लगा देंगे तो आपकी तो अभी दोस्तों Caesar gear हमने लगा दिया है बैलेंसर का भी मार्किंग देख लिए है इसकी मार्किंग का ध्यान रखें बैलेंसर की मार्किंग का ध्यान रखें उसके बाद हम इसमें clutch hub को लगा देंगे ये clutch hub लगा देंगे इसके gear बैठते हैं आपके Caesar gear की उपर आपके oil pump की उपर और हमारे ये वाला जो gear है हो दोस्तों उसकी उपर ये तीन gear बैठते हैं इसकी उपर तो इसका आप धेहन रखें कि तीनों में ये fix हो जाए अब दोस्तों जैसा कि सारा कुछ fix हो गया है अब हम इस loader को निकाल लेंगे अब हमें इसकी उपर का cover लगाना है उसके पहले बासर और bearing में oil इन चीजों का धेहन रखेंगे इसमें bolt लगा देंगे तीनों आठ नमबर की लगते हैं इसके अंदर tight कर देंगे अच्छी तरह से इसी तरह से दोस्तों पलसब 150, 180, 220 और 200 old model का repairing किया जाता है तो आप इस वीडियो को देखके अपनी बाइक की timing chain को repairing कर सकते हैं अभी हमने distance डाल दिया है clutch hub की अंदर अब हम clutch center लगाएंगे इसमें clutch plate पहले से फसी हुई है तो उनको आपस में बिठारते जाएंगे और लगाते जाएंगे अब हमें दोस्तों इसके अंदर center bolt डालना पड़ेगा center bolt उल्टा घूम के लगता है आप देख लें कि डारेक्शन में में घुमा रहा हूँ उल्टा लगता है खुलते समय यह कस्पता है और कस्पते समय खुलता है इसकी यह setting चलती है तो यह इस तरह समय कस्पतेंगे इसको उसके बाद इसमें जो सारी स्प्रिंग लगते हैं दूस्तों सारी स्प्रिंग को हम लगाएंगे और यह वाला हमारा centrifugal filter रहता है जो जो की crank में oil पहुचाता है centrifugal filter को लगा देंगे साब करके इसकंदा दूस्तों बहुत सारे metal की particle निकलते हैं दूस्तों घिसा हुआ लोगा निकलता एक तरीके से बिलकुल क्योंकि फिल्टर रहता है और इसी तरह की metal particle को catch करने के लिए इसको बनाया जाता है तो इसको भी आप clean करके रखें नहीं तो यह जो आपकी गंदे की है जो आपकी metal की particle है इंजन में supply होनी कुछे से दोस्तों आपका crank का bearing कट जाएगा तो वो एक noise बनाने लगेगा तो सारा कुछ आप clean करके लगाएंगे खोलते समय तो बहुत बहुत बहतर रहेगा और नया ओल डाल लेंगे अपनी गाड़ी को repair करने के बाद तो आपका जो पैंच पुर्चा है दोस्तों सारा कुछ ठीक चलता रहेगा इस बात का ध्यान रखें आप अभी हमने जिसको ज description में due ही तो बहाँ से जाके भी आपके पाद जो tools नहीं आप उनको ले सकते हैं अब इसमें तीनों screw लगा देंगे centrifugal filter की उपर यह देखे दोस्तों हमने filter को fix कर दिया है अब हम दोस्तों clutch में spring जो रहती हैं उनको डालेंगे clutch की spring की भी एक अलग सेटिंग चलती है कई लोग बोलती है कि मेरा clutch बहुत टाइड हो गया है यह फिर मेरा clutch बहुत धीला हो गया है तो उसकी भी एक setting रहती है दोस्तों की जो की company करके देती है spring की उपर yellow color की निसान लगे रहते हैं जो कि हमें outside की तरफ रखना है yellow color की निसान दोस्तों हमें center के outside में रखना है और उसको लगाना है अगर आप कैसी भी spring लगा देंगे इसके अंदर तो वो spring जो है दोस्तों extension pressure create करती है जिसे हमारा clutch hard होता है कई बर clutch slip होता है तो यह problem आत ही रहती है डिपेंड करता है बाइक की उपर और दोस्तों लगबक सारी spring में मार्केंग आती है कई spring में red color की मार्केंग आती है क्योंकि Honda है hero है दोस्तों अलग-अलग company तो थोड़ा सा अलग color की मार्केंग देती है लेकिं मार्केंग का मतलब वही रहता है कि आपको clutch से outside र लगा लेंगे और इसको टाइड करेंगे यह देखे इसको टाइड कर दिया है अब इसमें दोस्तों clutch bearing लगाएंगे तो यहां पर दोस्तों हमारे clutch का पूरा काम हो गया है नीचे की तरफ पैक कर देंगे अब उपर की तरफ भी हमें पैक करना है तो इसमें sleeve लगाएंगे य और form लगाके sleeve को लगाएंगे और ठोक देंगे अब दोस्तों हमें इसके उपर head रखना है head को रखने के पहले अम इसमें यह solution लगाएंगे यह solution दोस्तों क्या करता है engine oil leakage को बचाता है इंजन explore leakage इससे होता नहीं है तो इसके head के उपर मैंने पहले से लगाके लिया हुआ यह solution और इसमें यह rubber दोस्तों जो लगी रती है उसके उपर भी मैंने solution को लगाया है यह गाड़ियों के sealant के लिए ही आता है तो आप इसको market से purchase कर सकते हैं अब इसमें हम एक करके सारे श्टोट लगा देंगे सारे श्टोट के बाद बासा डाल देंगे उसमें nut लगा देंगे एक nut दोस्तों जो है वो slip हो गया था मेरा तो वो मैं new लेकर आया हूँ तो जो भी आपकी nut बोलते दोस्तों अगर वो slip हो जाते हैं या पर कुछ खरा हो जाता है उनमें तो उनको नया ले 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 अगर आप प इसको tight कर देंगे 14 नंबर से करेंगे man stood को और 8 नंबर करेंगे side wall को उसको करने के बाद दोस्तों इसके उपर हमें यह packing लगाना है यह हमारी packing original है तो यह फटी नहीं थी टूटी नहीं थी तो इसको मैंने उसी को लगा दिया है अब इसमें सारे 8 नंबर के लगाएंगे और इसका जो clutch wire रहता है उसको भी लगा देंगे तो इसमें सारे 8 नंबर के लगा लेंगे टोटल 12 लगते हैं दोस्तों दो हमारी लगते हैं यहाँ पर starter motor की तरफ self की तरफ जो की cover के नीचे रहते हैं तो टोटल 12 लगते हैं इसकी उपर तो इस तरह से दोस्तों मैंने आपको बताया कि किसार से आप timing chain को change कर सकते हैं उपर जैसा कि मैंने सारा कुछ pack कर दिया और नीचे भी सारा कुछ pack कर दिया है इसके पाद दोस्तों गाड़ी के spark plug में हम connector लगा देंगे गाड़ी में fuel tank लगा देंगे seat लगा देंगे सारा दोस्तों जो है वो खराब नहीं हुआ था और ऐसा नहीं है कि timing change चेंज करने पर हमें नाए engine oil डालना पड़ता है वो तो दोस्तों मेरी गाड़ी के servicing की time जो हो गया था तो मैं नाए engine oil लेकर रहा हूं और मैं बजाज का original engine oil ही use करता हूं अगर आप 100% synthetic किसी company का engine oil use करते है दोस्तों जो की काफी costly आते हैं तो उनसे आपकी गाड़ी की दोस्तों जो भी packing रहती है वो लीक होने लगती है engine oil लीक होने लगता है यह problem आती है उसके साथ बागी तो synthetic oil अच्छा रहता है मैंने भी use किया है लेकिन engine leak करने लगता है तो इसलिए मैं बजाज का original यूज करत के बाद दोस्तों यहाँ पर आप oil level को चेक कर सकते हैं इसके अंदर 1.2 लीटर पड़ता है तो यह रही दोस्तों हमारी पुरानी timing chain जो की इस गाड़ी की मैंने बदल दी है अभी मैं आपको दोस्तों इस गाड़ी का sound सना देता हूँ और यह गाड़ी total चली हुई है 34,000 km गाड़ी की आपको condition देख सकते हैं कैसी है और अभी मैं आपको मीटर दिखा देता हूँ यह गाड़ी दोस्तों 34,000 km चड़ी हुई है और यहाँ पर आप मीटर में देख सकते हैं 30,000 चलने के बाद दोस्तों मैंने इसकी reading को reset कर दिया था तो 30,000 जो है वो इसमें दिखता नहीं है क्योंकि मैंने उसको reset कर दिया था और बाकी की ऊपर के जो 4000 आपको नजर आएंगे तो मीटर कैसे reset करना है कैसे उसको zero करना है पीछे करना है इस सारी कुछ वीडियो दुस्तों जो हम आपके लिए बनाता रहता हूं तो चैनल को subscribe जड़रू कर लें कि अभी अब दोस्तों गाड़ी का sound सुन सकते हैं background noise को ignore करें गाड़ी का main sound सुने किस तरह से आ रहा है एकदम अब यह आप देख सकते हैं दोस्तों गाड़ी में से किसी भी तरह का sound नहीं आ रहा है background में कुछ ठोका पीटी हो रही है उसके पर आप ध्यान ना दे तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बाक में ज़रूर बताएं साथ में सिताकि और भी रिपेरि रिडियो ला टारे ताहू।